तरंगा रखन्दा टरंगा रचन्दा के साथ उसको उसको सहीत कर दिया गया कटल गया वैसियों में किया बसूर उसका यह था कि उसी हात neighborhood का इसकी जुस्तानunter शुक्रके उसको जो है कि उसी वक्तक्र कर दिया यहां जतने हाजरीन हैं जतने लोग मौजूद आये हैं सभी को मेरा सलाम आदाब और मेरे भाई उस मालिक का यह सुक्र गुजार है हम सब और खास तोरत हम उस मालिक का सुक्र गुजार है कि जिस मालिक ने हमको और सब लोगों को यहां तक बुलाया और इस काले कानून के खिलाफ एक आवाज उठाने का और उस पर संघर्च करने का मौका दिया है हर काम उसी के मर्जी से होता है उसने जब चाहा कि इसके खिलाफ आवाज उठाएं तो सब को तैयार कर दिया है इसलिए हर आदमी से हम गुजारिश करेंगे कि हर आदमी इसी बात को सोच करके इसमें पसो पिस रहें और इस काम को अंजाम देते रहें कि उसमाली की यही मर्जी है कि हम इसमें लड़ें इसके लड़ें असबाब बने इसका कि इस असबाब के जरिये से उसको खतम किया जा सके मेरे भाईों और बहुनों हम पटना से आए हैं जब ये काला कानून लागू हुआ और लोगों ने इसके लिए इतजाज शुरू किया आज देखिए ऐसी नफरत का बीज बो दिया है इंसानियत इंसानों के अंदर से निकल गया है और हैवानियत इंसान के अंदर पर अपने रगा है और हैवानियत का इतना ज्यादा असर हो गया है कि अच्छा बुरा कोई नजर नहीं आ रहा कुछ समझ नहीं आ रहा है इंसान आज कुछ लोग इस चीज़ को करने लगे हैं कि उसके अंदर जो हैंवानियत भर दिया गया है खास तोर से हमारे दबे कुछले अलाकों में गरीबों को, मजदूरों को और किसानों को के बीच में जो जहां दबे कुछले अनपर हैं उन लोग के बीच में ऐसा बीच बो दिय है कि निकलते नहीं निकलता है और जानवर वहसी जानवर की तरह हो गए है मेरे भाई वहसी जानवर के सिकार मेरा लड़का अमीर हंजला जो पुलबारी सरीम के प्रोटेस्ट में सामिल हुआ था उसके हाथ में तरंगा जंदा था तरंगा जंदा के साथ उसको सहित कर दिया कदल कर दिया वह सूर उसका यह था कि उसे हात वाउग का तरंगा झंदा था वहां सेखेजकर करके उसको जो है उसे वक्त कर दिया तो सूर उसका शिर्व इतना था कि उसके हाथ में तरंगा ज्टा था मेरे भाइयों वैस्याना हरकत और दरिंद्द की ऐसे इंसानों के अंदर ये जहार घोल दिया है इन पाई ये सियासत करणों वालों ने अपने रोटी सेखने वालों ने लोगों को ऐसा वैसी बना दिया है कि इनसान, इनसान की फिकर नहीं करता है मेरे भाई, हम लोगों को इसका मुका दिया है कि हमको इनसान ये जरिंद्या, जो दरिंद्या आ गई है उस दरिंद्या को हर इनसान के अंदर से निकाल के फेकेंगे इसके लिए पूरा ज़दो जहत करेंगे और सबसे पहले जो हमारे जो जिस जिन लोगों ने इस दरिद्धी को फैलाया है उसका जर काटेंगे उसको यहां से बाहर निकाल देंगे इंशालला मेरे भाईयों हद होके इंसानियत की इस इतना ही नहीं किया बलके उसको मारने के बाद उसको छुपा दिया गया और दस दिन के बाद उसका लास मिला जब बहुत जादा संघर्ज किया कोई अता पता नहीं चल रहा था जब हमने रविश कुमार के इंटर्वीर में जब हमने क एक बात हमने कहा कि भाई देखिए हम भी तो इसी पतना शहर में इतने दिनों से रह रहे हैं लोगों के दिर्मियान में रह रहे हैं हमारा तजरबा तो ये कह रहा है कि पुलीस जिस चीज को निकालना चाहे तो उसके लिए कोई बड़ी चीज नहीं है और जिसको छुपाना उसको कोई निकाल सकता बेगर उसके चाहे ये मुमकिनी नहीं है ये स्टेटमेंट देने के बाद जब पुलीस हरकत मा आई तो दस दिनों के बाद वो एक ताला की क्या नाम है कि जल्म कुम्भी में से पानी में उसको छुपा के रखे हुआ था जंगल की मैं वहां से निका हैं और खोने के बाद भी हमने हिम्मत नहीं आ रहा है आप लोग तो थोड़ा भी खोने के लिए तयार रहे हैं और जिन लोगों ने इस नफरत की बीजबोया है और नफरत को इस मिल्लत में इस अवाम में फैलाया है उसको निकाल बाहर करने में जो है समों की भागेदारी साज़ेदारी हो इसके लिए हम सबसे हम सबसे आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग दामें दूमें सखनें तयार रहें इंशालला